नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको milkha Singh जी के बारे में बताऊंगी। अगर आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। अब जानते हैं milkha Singh एक ऐसे भारतीय प्रसिद्ध धावक और एथलीट है जिन्हें उन सिख और अंग्रेजी में फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म पाकिस्तान के लायलपुर में 8 अक्टूबर 1935 को हुआ था। भारत के विभाजन के बाद हुए दंगों में milkha Singh ने अपने माँ-बाप और भाई-बहन खो दिया। अंततः वे शरणार्थी बनके ट्रेन द्वारा पाकिस्तान से दिल्ली आए। दिल्ली में वह अपनी शादीशुदा बहन के घर पर कुछ दिन रहे। कुछ समय शरणार्थी शिविरों में रहने के बाद वे दिल्ली के शाहदरा इलाके में एक पुनर्स्थापित बस्ती में भी रहे। जब उन्होंने कटक में हुए राष्ट्रीय खेलों में 200 तथा 400 मीटर में रिकॉर्ड तोड़ दिए, तब milkha Singh का नाम सुर्खियों में आया। 1958 में ही उन्होंने टोक्यो में हुए एशियाई खेलों में 200 तथा 400 मीटर में एशियाई रिकॉर्ड तोड़ते हुए स्वर्ण पदक जीते। इसी वर्ष में कॉर्डिफ, ब्रिटेन में हुए राष्ट्रमंडल खेलों में भी स्वर्ण पदक जीता भी जीता। उनकी इन्हीं सफलताओं के कारण 1958 में भारत सरकार द्वारा उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। milkha Singh का नाम फ्लाइंग सिख पड़ने का भी एक बड़ा कारण था। लाहौर में भारत पाक प्रतियोगिता में एशिया के प्रतिष्ठित धावक पाकिस्तान के अब्दुल खालिक को 200 मीटर में पछाड़ते हुए तेजी से आगे निकल गए। तब लोगों ने कहा milkha Singh दौड़ नहीं रहे थे, उड़ रहे थे, बस उनका नाम फ्लाइंग सिख पड़ गया। उन्होंने 1968 के रोम ओलंपिक में 400 मीटर दौड़ में ओलंपिक रिकॉर्ड पिछले 59 सेकंड का रिकॉर्ड तोड़ते हुए दौड़ पूरी की और milkha Singh ने अपनी खेल की योग्यता सिद्ध की। ये पंजाब की समृद्ध विरासत का हिस्सा बन चुकी है और इस उपलब्धि को पंजाब में परिकथा की भांति याद किया जाता है। ओलंपिक में उनके साथ विश्व के श्रेष्ठतम एथलीट हिस्सा ले रहे थे। 1960 में रोम ओलंपिक में milkha Singh ने 400 मीटर दौड़ की प्रथम हीट में द्वितीय स्थान 47.6 सेकंड पाया था। फिर सेमीफाइनल में 45.90 सेकंड का समय निकालकर अमेरिकी खिलाड़ी को हराकर द्वितीय स्थान पाया था और वह फाइनल में वह सबसे आगे दौड़ रहे थे। उन्होंने देखा कि सभी खिलाड़ी काफी पीछे हैं, अतः उन्होंने अपनी गति थोड़ी धीमी कर दी, परंतु दूसरे खिलाड़ी गति बढ़ाते हुए उनसे आगे निकल गए, मगर पूरा जोर लगाने पर भी वो उन खिलाड़ियों से आगे नहीं निकल सके। अमेरिकी खिलाड़ी ओटिस डेविस और कॉफमैन ने 44.8 सेकंड का समय निकालकर प्रथम व द्वितीय स्थान प्राप्त किया। यही नहीं, दक्षिण अफ्रीका के माइल्स स्पेंस ने 45.4 सेकंड में दौड़ पूरी कर तृतीय स्थान प्राप्त किया।
milkha Singh ने 45.6 सेकंड का समय निकालकर मात्र 0.1 सेकंड से कांस्य पदक पाने का मौका खो दिया। milkha Singh को बाद में एहसास हुआ कि गति को शुरू में कम करना घातक सिद्ध हुआ। विश्व के महान एथलीटों के साथ प्रतिस्पर्धा में वह पदक पाने से चूक गए। milkha Singh ने खेलों में उस समय सफलता प्राप्त की जब खिलाड़ियों के लिए कोई सुविधाएं उपलब्ध नहीं थीं, न ही उनके लिए किसी ट्रेनिंग की व्यवस्था थी। आज इतने वर्षों बाद भी कोई एथलीट ओलंपिक में पदक पाने में कामयाब नहीं हो सका है। रोम ओलंपिक में milkha Singh इतने लोकप्रिय हो गए थे कि जब वह स्टेडियम में घुसते थे, दर्शक उनका जोशपूर्वक स्वागत करते थे, मगर वहां वह टॉप के खिलाड़ी नहीं थे, परंतु सर्वश्रेष्ठ धावकों में उनका नाम अवश्य था। उनकी लोकप्रियता का दूसरा कारण उनकी बढ़ी हुई दाढ़ी व लंबे बाल थे। लोग उस वक्त सिख धर्म के बारे में अधिक नहीं जानते थे। अत लोगों को लगता था कि कोई साधु इतनी अच्छी दौड़ लगा रहा है। उस वक्त पटखा का चलन भी नहीं था, अत सिख सिर पर रुमाल बांध लेते थे। milkha Singh की लोकप्रियता का एक अन्य कारण ये था कि रोम पहुंचने के पूर्व वे यूरोप की टूर में अनेक बड़े खिलाड़ियों को हरा चुके थे और उनके रोम पहुंचने के पूर्व उनकी लोकप्रियता की चर्चा वहां पहुंच चुकी थी। दो घटनाएं milkha Singh के जीवन में बहुत महत्व रखती हैं। उनमें से पहला भारत पाक विभाजन की घटना है। इसमें उनके माता-पिता का कत्ल हो गया था और अन्य रिश्तेदारों को भी खोना पड़ा था। दूसरी घटना रोम ओलंपिक की है, जिसमें वो पदक पाने से थोड़े से के लिए चूक गए थे। जब milkha Singh को पाकिस्तान में दौड़ प्रतियोगिता में भाग लेने का आमंत्रण मिला तो वे विशेष उत्साहित नहीं हुए, क्योंकि अगर वो पाकिस्तान जाते तो उन्हें उनकी पहली घटना बहुत याद आती। फिर भी उन्हें एशिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के साथ दौड़ने के लिए मनाया गया और बहुत प्रयत्न के बाद वो मान गए। उस वक्त उनका मुकाबला पाकिस्तान का सर्वश्रेष्ठ धावक अब्दुल खादिक से था, जो अनेक एशियाई प्रतियोगिताओं में 200 मीटर की दौड़ जीत चुका था। मगर भविष्य किसने देखा था, ज्यों ही 200 मीटर की दौड़ शुरू हुई ऐसा लगा कि मानो milkha Singh दौड़ नहीं रहे हैं, उड़ रहे हों। उन्होंने अब्दुल खादिक को बहुत ही ज्यादा पीछे छोड़ दिया। दर्शकों को उनकी दौड़ को इतनी आश्चर्यचकित होकर देख रहे थे मानो उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा हो। इसे देखते हुए घोषणा की गई कि milkha Singh दौड़ने नहीं रहे हैं, उड़ रहे हैं, और तब से milkha Singh को फ्लाइंग सिख कहा जाने लगा। जब ये दौड़ हो रहा था तब उस वक्त पाकिस्तान के राष्ट्रपति जनरल अयूबी मैदान में खेल देखने के लिए मौजूद थे। दौड़ में जीत के बाद milkha Singh को राष्ट्रपति से मिलने के लिए वीआईपी गैलरी में ले जाया गया। milkha Singh ने अपनी जीती गई ट्रॉफियां, पदक और यहाँ तक कि अपने जूते, जिसे पहनकर उन्होंने विश्व रिकॉर्ड तोड़ा था, ब्लेजर यूनिफॉर्म सब कुछ उन्होंने जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में बने राष्ट्रीय खेल संग्रहालय को दान में दे दिए। एशियाई खेल जो उन्नीस में हुआ था, उसमें भी मिल्खा सिंह ने स्वर्ण पदक जीता। खेलों से रिटायरमेंट के बाद वे अभी पंजाब में खेल, युवा तथा शिक्षा विभाग में अतिरिक्त खेल निदेशक के पद पर कार्य कर रहे हैं। पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी निर्मल से उनका विवाह हुआ था। मिल्खा सिंह के एक पुत्र तथा तीन पुत्रियां हैं। उनका पुत्र जिनका नाम चिरंजीव मिल्खा सिंह, जिन्हें जीव मिल्खा सिंह से भी जाना जाता है, वो भारत की टॉप गोल्फ खिलाड़ियों में से आते हैं। यही नहीं, उन्होंने राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनेकों पुरस्कार भी जीत चुके हैं। बीजिंग के एशियाई खेलों जो 1990 में हुआ था, उसमें भी उन्होंने भाग लिया था। मिल्खा सिंह की एक इच्छा है, वो बोले कि उनका सपना है कि कोई भारतीय एथलीट ओलंपिक पदक जीते, जो पदक वे अपनी एक छोटी सी गलती के कारण जीतने से चूक गए थे। मिल्खा सिंह कहा करते थे कि जब वे अपने पद से रिटायर होंगे उसके बाद वो एक एथलेटिक एकेडमी चंडीगढ़ या आसपास खोले ताकि वह देश के लिए श्रेष्ठ एथलीट तैयार कर सके जो हमारे देश का नाम रोशन कर सके। मिल्खा सिंह अपनी लौह इच्छा शक्ति के दम पर ही इस मुकाम पर पहुंच सके जहां आज कोई भी खिलाड़ी औपचारिक ट्रेनिंग के भी नहीं पहुंच सका। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन के एशियाई खेलों में मिल्खा सिंह को मिली सफलताओं के सम्मान में उन्हें भारतीय सिपाही के पद से कनिष्ठ कमीशन अधिकारी पर पदोन्नत कर दिया गया। अंततः वह पंजाब शिक्षा मंत्रालय में खेल निदेशक बने और वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस पद से सेवानिवृत्त हुए। मिल्खा सिंह ने जीत में मिले पदक को देश को समर्पित कर दिए थे। शुरुआत में इन सभी पदकों को नई दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में प्रदर्शित किया गया था, परंतु बाद में इन्हें पटियाला में एक खेल संग्रहालय में स्थानांतरित कर दिया गया। मिल्खा सिंह द्वारा रोम के ओलंपिक खेलों में पहने गए जूते को भी खेल संग्रहालय में प्रदर्शित कर रखा गया है। इस एडिडास जूते की जोड़ी को मिल्खा सिंह ने वर्ष 2012 में राहुल बोस द्वारा आयोजित की गई एक चैरिटी नीलामी में दान कर दिया था, जिसे उन्होंने वर्ष 1960 के दशक के फाइनल में पहना था। धन्यवाद।